नमस्कार दोस्तों, welcome to today exam. दोस्तों आज है 5 फरवरी 2021। तो आज के इस वीडियो में हम 5 फरवरी 2021 के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के सवाल बनते हैं उन सभी सवालों को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और 5 फरवरी के सभी करंट अफेयर्स के सवालों को जरूर याद करें। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में हमेशा की तरह एक सवाल आपसे भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। इसलिए दोस्तों आप इन सभी सवालों को जरूर याद करें। तो दोस्तों देखते हैं आज का पहला सवाल। पहला सवाल है, किस राज्य की कल्पना यादव ने नैनो चोटी पर फतेह हासिल की है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी हाल ही में राजस्थान राज्य की जयपुर की रहने वाली कल्पना यादव हैं जिन्होंने उत्तराखंड राज्य की नैनीताल की सबसे ऊंची चोटी नैनो चोटी पर फतेह हासिल कर भारतीय तिरंगा झंडा फहराया है। किसने फहराया था? कल्पना यादव ने। तो दोस्तों यह है कल्पना यादव जिन्होंने हाल ही में उत्तराखंड राज्य के नैनीताल की सबसे ऊंची चोटी नैनो चोटी है जिस पर फतेह कर भारतीय तिरंगा झंडा फहराए हैं। किसने फहराए हैं? कल्पना यादव ने। और कल्पना यादव कहाँ के रहने वाली है? वो है राजस्थान के जयपुर की रहने वाली। अगला दूसरा सवाल है, विश्व कैंसर दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी विश्व कैंसर दिवस है वो हर साल 4 फरवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है विश्व कैंसर दिवस? 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों विश्व कैंसर दिवस की शुरुआत है वो साल 1933 में स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में हुई थी। कहाँ से हुई थी विश्व कैंसर दिवस की शुरुआत? साल 1933 में स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में विश्व कैंसर दिवस की शुरुआत हुई थी और हाल ही में 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया था। इसी प्रकार अगला तीसरा सवाल है, ऑक्सफोर्ड ने किस शब्द को वर्ष 2020 का हिंदी शब्द घोषित किया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने हाल ही में आत्मनिर्भरता शब्द को वर्ष 2020 का हिंदी शब्द घोषित किया है। किस शब्द को ऑक्सफोर्ड ने वर्ष 2020 का हिंदी शब्द घोषित किया है? वो शब्द है आत्मनिर्भरता शब्द है, जिनको हाल ही में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने साल 2020 का हिंदी शब्द घोषित किया है। और दोस्तों आत्मनिर्भरता का सामान्य अर्थ है वो है समय को समर्थन, यानी खुद को समर्थन करना ही आत्म समर्थन आत्मनिर्भरता कहलाता है। जो शब्द ये किसने दिया था? वो दिया था भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कोरोना वायरस के महामारी के दौरान इस शब्द को दिया था, जो साल 2020 का शब्द ऑफ द ईयर हिंदी शब्द बना था।
इसी प्रकार अगला सवाल है, किस अलर्ट, किसे अलर्ट बीइंग आइकॉन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी भारतीय संगीतकार ए आर रहमान है, जिनको हाल ही में एनजीओ अलर्ट के द्वारा अच्छे कर्मों के लिए अलर्ट बीइंग आइकॉन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। किसे अलर्ट बीइंग आइकॉन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? भारतीय संगीतकार ए आर रहमान को हाल ही में इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। इसी प्रकार अगला सवाल है, किस राज्य के हुबली में इंजीनियरिंग कॉलेज के विद्यार्थियों ने माया रोबोट बनाया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी हाल ही में कर्नाटक राज्य के हुबली में इंजीनियरिंग कॉलेज के विद्यार्थियों ने माया रोबोट बनाया है। किसने, किस राज्य के? तो दोस्तों हाल ही में कर्नाटक राज्य के हुबली के छात्रों ने एक रोबोट बनाया था, जिस रोबोट का नाम है माया रोबोट। तो दोस्तों ये रोबोट हैं जिन्होंने हुबली के विद्यार्थियों ने बनाए हैं। और दोस्तों इस रोबोट को बैंकों और कई क्षेत्रीय भाषाओं में बात करने के लिए भी प्रोग्राम किया गए हैं। और इस रोबोट को विकसित करने के लिए लगभग पाँच लाख रुपए का भी खर्च आया है। तो दोस्तों हाल ही में किस राज्य के ने माया रोबोट बनाए हैं? वो बनाया था कर्नाटक राज्य के हुबली के इंजीनियरिंग विद्यार्थियों ने। इसी प्रकार अगला सवाल है, साल 2019-20 में जीएसटी कलेक्शन में पहले स्थान पर कौन सा राज्य रहा है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी वर्ष 2019 और 20 में जीएसटी कलेक्शन के मामले में महाराष्ट्र राज्य है वो पहले स्थान पर रहा है। कौन से राज्य पहले स्थान पर रहा जीएसटी कलेक्शन के मामले में? वो रहा है महाराष्ट्र राज्य। जबकि दोस्तों दूसरे स्थान पर कर्नाटक राज्य और तीसरे स्थान पर गुजरात राज्य रहा है। कौन सा राज्य रहा था दूसरे स्थान पर? कर्नाटक, और तीसरे पे गुजरात राज्य, और पहले स्थान पर रहे वो महाराष्ट्र राज्य जीएसटी कलेक्शन के मामले में रहा था। और दोस्तों जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स की स्थापना है वो साल 2017 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की थी। कब हुई थी जीएसटी की शुरुआत? वो हुई थी साल 2017 में। जो हाल ही में जीएसटी मामले में 2019 और 20 में महाराष्ट्र राज्य हैं वो पहले स्थान पर रहा है। अगला सवाल है, द लॉन्च पुस्तक the little book of encouragement के लेखक कौन हैं? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी तिब्बत के आध्यात्मिक नेता दलाई लामा है, जिन्होंने अपनी नई पुस्तक the little book of encouragement launch की है। किस पुस्तक को लॉन्च किया है दलाई लामा ने? The little book of encouragement पुस्तक को लॉन्च किया है, जिसके लेखक कौन है? दलाई लामा।
अगला सवाल है, किस राज्य ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन की शुरुआत की है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी पंजाब राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह है, जिन्होंने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन की शुरुआत की है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने? पंजाब राज्य के मुख्यमंत्री की। और पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? कैप्टन अमरिंदर सिंह है, जिन्होंने हाल ही में ग्रामीणों के घर में 100% पीने योग्य जल की आपूर्ति को लक्ष्य का पूर्ति करने हेतु हर घर पानी हर घर सफाई मिशन की शुरुआत की थी। तो दोस्तों ये थे आज के 5 फरवरी 2021 के करंट अफेयर्स के सवाल। उम्मीद करता हूँ ये सभी सवाल आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें। और दोस्तों इन सभी सवालों का PDF फाइल है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का आपको लिंक हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और सभी करंट अफेयर्स के PDF भी फाइल हासिल कर सकते हैं। और दोस्तों अब इस वीडियो के लास्ट में अभ्यास सवाल है, जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो दोस्तों आज का अभ्यास सवाल है, भारतीय तट रक्षक यानी इंडियन कोस्ट गार्ड की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों इन चार ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइए। और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।